ये कहन है 15 साल के एक लड़के की जिसे अपनी मोम से प्यार हो जाता है और वो अपनी अवस मिटाने के लिए क्या क्या करता है ये हम इस वीडियो में देखने वाले है हेलो दस्तो आज हम जिस मूवी को एक्सप्रैंट करने वाले है उस मुवी का नाम है मरमर अप्ताहाट और ये 1972 में रिलिस हुई थी मुवी स्टार्ट होती है और हम लोरन नाम के एक लड़के को देखते है जो फ्रांस की सड़कों में लोगों से चंदरा इकठा कर रहा था ताकि वो अपने डेस के सोलजर्स की मदद कर सके क्योंकि इस समय इंडो और चाइना के बिच वार चल रहा था जिसमें फ्रांस भी इन्वल था डोनेशन इकठा करने के बाद लोरन और उसका दोस्ते एक बुक स्टोर में जाते है जहाँ पर मौका देखकर लोरन एक बुक चुराता है और जाते समय वो बुक स्टोर के ओनर से भी डोनेशन लेता है और फिर वहाँ से चला जाता है इसके बाद हम लोरन की फैमिली को देखते हैं जिसमें उसके मौम डेड़ और दो बड़े भाई थे लोरन के दोनों भाई काम करके पैसे कमाते थे लोरन उन्हें देखके सोचता है कि कास वो भी उन्हें की तरह काम करके पैसे कमाई लोरन की मौम केरल सबसे ज़्यादा लोरन से प्यार करती थी तो वहीं लोरन के डेड़ चास एक डॉक्टर थे वो अपने काम में इतना बिजी रहते थे कि वो अपनी फैमिली को टाइम ही नहीं दे पाते थे जब भी वहाँ उसके दोनों भाय आते है और वो लोरन को परिशान करने लगते है तो लोरन भी उनके साथ मस्ती करने लगता है और ये तीनों अपनी पैंट उतर कर एक दूसरे कात्या नापने लगते है लेकिन तब भी वहाँ उसकी मेड आ जाती है और वो उन लोगों को डाट के वहाँ से भगा देती है अगले दिन जब लोरन स्कूल जाता है तब उसके फादर उसे डाटने लगते है क्योंकि आज वो बहुत ही लेट आया था क्लास के बाद लोरन और उसका दोस्त एक जगह पे बैठके समोक करने लगते है इसके बाद जब वो घर जा रहा था तब वो अपनी मॉम को देखता है जो किसी गेर मॉट के साथ कार में बैठकर कही जा रही थी ये देखकर लोरन समझ जाता है कि उसकी मॉम का किसी आदमी के साथ अफैर चल रहा है इस बात पर उसे बहुत ही गुसा आता है और वो घर चला जाता है आगे वो गुसे में ये बात अपने डेड को बताने जाता है पर उसके डेड एक पेसंट के साथ मीजी थे इसलिए वो उसे डाट कर वहां से भगा देते है इस बात से गुसा होकर लोरन घर आकर अपने कपड़े फाड़ने लगता है और अपने भाईयों से भी बात नहीं करता इसके बात जब वो डिनर कर रहे थे तब लोरन की मम उस आदमी से मिलकर घर आती है और लोरन से प्यार से बात करने लगती है पर लोरन अंदर ही अंदर उन पर गुसा हो रहा था इसलिए वो उन्हें एग्नोर कर देता है अगले दिन जब वो स्कूल जाता है तब वो फादर के पास अपनी गलतिया कबूल करता है वो अपनी गलतिया कबूल करते हुए कहता है कि मैंने पेरेंस से जूट बोला है मैं समोक करता हूँ और कभी कभी तो मैं मास्टरबेट भी करता हूँ फादर उसे प्यार से समझाते हुए कहते है कि तुम्हें ये सब नहीं करना चाहिए था और आज से तुम्हें ये गंदियात्ते छोड़नी होगी लेकिन इसके बावजूद भी लोरन अपने फ्रेंड के साथ समोक करना जारी रखता है जब वो घर पहुंचा है तब वो देखता है कि उसके दोनों भाईों ने अपने फ्रेंड को घर बुला कर पाटी कर रहे थे तो लोरन भी उनके साथ सामिल हो जाता है और एक लड़की लोरन के करीब आती है और उसे केश करती है पर तब भी वहां उसकी मेडा जाती है और वो लोरन को डाट के वहां से भगा देती है अब रात को लोरन के दोनों भाई लोरन को एक कलब में ले जाते है जहां उसे पता चलता है कि उसके दोनों भाई यहां कई बार आ चुके थे अब यहाँ एक लड़की लोरन के करीब आती है जिसका नाम ट्रेंडा होता है वो लोरन से बाते करती है और फिर उसे एक रूम में ले जाती है जहाँ पहली बार लोरन एक लड़की के साथ एंटीमेट होता है फिर इसके बार लोरन स्कूल के स्कार्ट ट्रिपर चला जाता है लेकिन वहर जाकर उसकी तबियत खराब हो जाती है जिस वज़े से उसे वापस खरते जिया जाता है चब डॉक्टर लोरन के घर आता है तब वो उन्हें बताता है कि लोरन को स्कारलेट फीवर हुआ है और उसे ठीक होने में almost एक month का time लग सकता है इसलिए डॉक्टर उन्हें कहता है कि लोरन का अच्छे से ख्या रखा जाए इसके बाद लोरन की मौम लोरन के पास आती है और वो लोरन को बताती है कि जब मैं तीन साल की थी तब मेरी मौम मुझे अमेशा के लिए छोड़ कर चली गई वो कहती है कि मेरे डेड एक पॉलिटेशन थे और वो ठीक तुमारे डेड की तरह अपने कामे बीजी रहते थे और हर रात एक नई लगकी के साथ खर आते थे आज तुमें देखकर मुझे अपना बच्पन याद आता है ये कहकर लोरन की मौम वहाँ से जाने लगती है तब लोरन अपनी मौम को विंडो से देखने लगता है और उसकी मौम उसी आदमी के साथ चली जाती है जब लोरन का रिपोट आता है तब सब को पता चलता है कि लोरन को एक दिल की बीमारी है जिसे मरमर अपधी हाट कहा जाता है उस मुश्किल घड़ी से बाहा निकलने के लिए सब लोग लोरन का साथ देते हैं और उसे खुस रखने की कोसिस करते हैं जैसे जैसे टाइम बीता है लोरन अब ठीक होने लगता है एक दिन लोरन के क्लास फादर लोरन से मिलने आते हैं जहां वो लोरन की मौन को बताते हैं कि इस बीमारी के बाद लोरन और भी मैचर हो गया है और वो पढ़ाई में भी बेहतर कर रहा है साथ ही वो ये भी कहते है कि लोरन को अभी भी अच्छे ट्रिग्मेंट की जरूरत है तो अगले दिन लोरन के पैरंस लोरन का इलाज करने के लिए सहर जाते है वो तीनों एक होटल में रुखते है जहां उन्होंने दो रूम बूख करने के लिए कहा था लेकिन एक सिक्योर्टी के गलती के चलते उन्हें सिर्फ एक ही रूम मिलता है और बदकिस्मिती से दूसरे रूम भी खाली नहीं थे इसलिए लॉरन और उसकी मौम को एक ही रूम में रहना पड़ता है और लॉरन के फादर वापस घर चले जाते है अब उस होटल में लॉरन हेलन और डेफिन नाम की दो लर्कियों से मिलता है और उन दोनों के साथ ताइम स्पेरन करने लगता है धीरे धीरे अब लॉरन हेलन को पसंद करने लगा था और एक दिन वो हेलन से मिलने उसके रूम में चला जाता है जहां वो एलन के करीब जाने की कोशिस करता है पर हैलन उसे रोकते हुए कहती है कि वो अभी इस चीज के लिए रेडी नहीं है फिर एक बार जब लोरन की मॉम नहा रहे थी तब लोरन उन्हें देखने लगता है जब इस बात का पता उसकी मॉम को चलता है तब वो उसे एक खपन मार देती है इसके बाद जब दोनों ब्रेकफास करें थे तब उसकी मॉम उसे पूछती है कि वो उन्हें क्यों देख रहा था तब लोरन कहता है कि मुझे तुम्हारे अफेर के बारे में सब पता है वो उसकी मॉम पर बहुती गुसा होता है और उनसे बात भी नहीं करता जब वो सो रहा था तब उसकी मॉम उसके पास एक लेटर रखके चली जाती है जब वो उठता है तब वो लेटर परता है जिसमें उसकी मॉम ने लिखा था कि उसे कुछ जरूरी काम के लिए बाहर जाना पड़ा है और वो दो दिनों में लोट आएगी ये पढ़के लॉरन समझ जाता है कि उसकी मॉम अपने बॉइफरेंड से मिलने गई है जब लॉरन की मॉम वापस आती है तब वो बैट पर लेट कर रोने लगती है तब लॉरन उसके पास जाता है और उन्हें पूछता है कि वो रो क्यों रही है तब वो बताती है कि हम दोनों का ब्रेक अप हो जुका है तब लॉरन उन्हें इमत देते हुए कहता है कि जो हुआ सो हुआ तुम्हें उससे भी अच्छा मिल जाएगा जो तुम्हें बहुत ही प्यार करेगा तब लॉरन की मौम को ख्यालाता है कि वो ये सब अपने बैटे से डिस्कस कर रही है और वो लॉरन से सोरी कहती है तब लॉरन कहता है कि मैं आपका बैटा जरूर हूँ और मैं तुम्हारे फ्रेंड जैसा हूँ इसके बाद वो दोनों साथ में डिनर करते है और दोनों खुल के बाते करते है रात को जब वो पार्टी में जाते है तब वहां वो दोनों ड्रिंक करते है और जब वो दोनों घर आते है तब वो अपना ओस खो बेटते है और दोनों साथ में एंटिमेट हो जाते हैं लेकिन इसके बाद लोरन को बहुती बुरा फिल होता है और वो अपनी मॉम से सोरी कहता है तब उसकी मॉम कहती है कि हमारे बीच जो हुआ वो बस एक एकसिडन था और हम दोनों को कुछ भी होस नहीं था और इसके बाद हम ऐसा कभी भी नहीं करेंगे और इस बात को हमेसा सीक्रेट रखेंगे तो लोरन उसकी बात मान लेता है इसके बाद लोरन हेलन के पास जाता है और हेलन के मना करने के बाव जुद भी उसे टच करने लगता है इस वज़े से एलन उस पर गुसा हो जाती है और उसे वहाँ से भगा देती है इसके बाद लोरन डेफनी के कमरे में जाता है और उसके साथ एंटिमेट होता है अगली सुबद जब वो उसके डैड और उसके भायों को देखता है तब उसे लगता है कि उन्हें सब कुछ पता चल गया इसलिए वो थोड़ा डरने लगता है लेकिन लोरन की सकल पर सब लोग हसने लगते है और यहीं पर यह मूवी एंड हो जाती है